द्रभंगा एरपोर्ट की फजीहत के बाद यात्रियों के लिए एक खुस खबरी आई है जीहां लगातार द्रभंगा एरपोर्ट की किर्कडी होने के बाद यात्रियों के लिए राहत की खबर सामने आ रही है जहां दीपावली एवं छटपड़ पर घर लोटने वाले लोगों की समस्या को देखते वे फ्लाइटों की संख्या बढ़ा दी गई है जीहां विमानिन कंपनी के द्वारा दिल्ली मुंबै और बैंगलोरू रूट पर विमानों की संख्या बढ़ा दी गई है विमानों की संख्या बढ़ाए जाने से यात्रियों को लोटने में सहलियत होगी वही आपको बताते चले बुनियादी सुविदा बहाल करने की जरूरत है इससे द्रवंगा एयरपोर्ट आने जाने वाले यात्रियों की मुश्किल हल तो नहीं होगी लेकिन थोड़ी सी रहत तो मिलीगी जहां हवाई सफर के लिए पटना एयरपोर्ट का रुख करते हैं लोग तो वही केवल फ्लाइट बढ़ाने से कम नहीं होगी यहां की मुश्किले बलकि एयरपोर्ट पर बुन्यादी स्विविदाओं को जल से जल बहाल करने की कोशिस की जाए वही आपको बताते चले लोगों को बहुत दिनों से हैं इंतिजार लेकिन मंतरी जी को इतनी जल्दी थी कि सिल्लानियास कर दिये लेकिन आम पबलिकों के लिए अभी तक नहीं चालू किया गया है यह खबर निकल के आ रही है जहां तीन महीने बीच जाने के बाब जूद भी दनितिन नवीन मंतरी थे बिहार सरकार में पत निर्मान विवाग के उनके करकमलों के द्वारा दरभंगा एयरपोर्ट पर नए मार्क की सिरुवात की गई थी नए रास्ता का उपनी किया गया वा था जहां तीन महीने बीच जाने के बाब जूद भी अभी तक उसे पबलिक के लिए नहीं कोला गया है जिससे एयरपोर्ट पर यात्रा करने वाले यात्रियों को काफी पड़िसानियों का सामना करना पर रहा है आपको बताते चले तुला जून 2022 को यह पुल का उद्घाटन मितिन नवीन एवाम द्रभंगा के जनपरती निधियों के द्वारा किया गया था जहांके सांसद, विधायक समी ने मिलकर वीता काटा था लेकिन क्रेडिट लेने के लिए उन्होंने इस तरीके का उपनिंग कर दिया लेकिन यहाँ माना जा रहा है कि यात्रियों पर एक तमाचा है जिसे अभी तक लोगों को परसानियों का सामना करना पर रहा है हल नहीं नजर आ रहा है समान्य दिनों में भी होगा इतना उरान और इन रूटों पर बढ़ेगी फ्लाइग लोकास्था का पडव चट पड़ पर परदेशी से लोटने वाले लोगों के लिए बड़ी खुसकवरी है जहां लोग लोटने के लिए ट्रेन और हवाई मार्क का साहड़ा लेते हैं लोगों की भाड़ी भीर रेलवे स्टेशन और एरपोर्ट पर उमरती है लोगों की भीर से निपटने के लिए रेलवे द्वारा कई रूटों पर पूजा स्पेसल ट्रेन तो चलाई जाती है तो वही दूसरी और हवाई मार्क से लोगों को आने जाने के लिए विमानन अपनी ने दिल्ली मुंबे और बैंगलेरू रूट पर दिपावली से पहले 20-30 अक्टूबर तक लगातार विमान उरान भरेगी वही इसके बाद छट पूजा को लेकर के 28-29 अक्टूबर को दिल्ली मुंबे और बैंगलेरू रूट पर भी प्रतिदिन 3 फ्लाइट उरान 20-30 अक्टूबर से दर्भंगा बैंगलेरू मार्ग पर दो फ्लाइट उरान भरेगी